हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका SK Farming new formula में। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा button mushroom की खेती में पांच ऐसी दवाएं यूज होने वाली जो आसानी से मार्केट में अवेलेबल रहती हैं। और कई लोगों का क्वेश्चन भी था कि सर button mushroom की खेती में हम शुरू से लास्ट तक कौन-कौन सी दवाइयाँ उपयोग कर सकते हैं और ये, ये क्या होती हैं और इसका डोज क्या होता है। तो चाहे आपकी button mushroom की खेती हो और चाहे ऑस्टर हो चाहे मिल्की हो, लेकिन ये जो दवाइयाँ हैं प्रॉपर शुरू से लास्ट तक यूज होती रहती हैं। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के अंत तक और मैं आपको ये बताऊंगा कि button mushroom की खेती में उपयोग होने वाली पांच दवाइयाँ और क्या-क्या इनका काम होता है और क्या इसकी मात्रा होती है, पूरा विस्तार से एक्सप्लेन करूंगा। और जिन लोगों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मशरूम से रिलेटेड ए टू जेड जानकारी मैं लाता रहता हूं। तो वीडियो शुरू करते हैं। मैं एस के कुशवाहा और आप देख रहे हैं SK Farming new formula. दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये शुरू से लास्ट तक हमारी button mushroom की खेती में शुरू से लास्ट तक ये जो दवाइयाँ यूज होती हैं, सबसे पहले बेबस्टीन। बेबस्टीन दोस्तों क्या है, ये fungi side दवा होती है। आपने देखा होगा कि हमारी जब कंपोस्ट तैयार होती है तो उसमें सब वाइट वाइट एक fungus आ जाता है। तो उसको निवारण करने के लिए जो बेबस्टीन जो इसका टेक्निकल होता है, कार्बेंडाजिम होता है बारह परसेंट और मैंकोजेब होता है तिरसठ परसेंट, तो हम ये उपयोग करते हैं। और इसके जगह पे हम पैंतालीस भी उपयोग कर सकते हैं, लेकिन नहीं, क्योंकि ये जो मैंने आपको टेक्निकल बोला कार्बेंडाजिम बारह परसेंट और मैंकोजेब तिरसठ परसेंट, ये वाला टेक्निकल आप यूज करें तो बहुत ही अच्छा रहता है। और इसमें जो fungus आते हैं हमारे, जैसे कंपोस्ट बन गई उसमें आ गए, उसके बाद में जब हमारी बिजाई होती है तब जैसे हरा fungus है जिसको ये green mould कहते हैं, white mould, तो इसी की वजह से होती है जो पहले हमारे किसान भाई ख़त्म इसको नहीं कर पाते। और इसमें एक और प्रॉब्लम होती है सबसे बड़ी, वो होती है कि कुछ लोगों की बिजाई होने के बाद छः से सात ही दिन में कुछ मशरूम दिखने लगते हैं। वो दोस्तों fake_mushroom होते हैं, इसी fungus की वजह से, जो fungus आप का ख़त्म नहीं होता इसी की वजह से आगे प्रॉब्लम होती रहती है। और इसके बाद में हमारी जो दूसरी दवाई है ज़्यादातर उपयोग होती है formalin. formalin दोस्तों देखा जाए तो ज़्यादातर रासायनिक प्रयोगशालाओं में इसका उपयोग किया जाता है, जैसे कई जीव जंतुओं के जो कंकाल तंत्र को सुरक्षित रखने के लिए। और इसको जो हमारी button mushroom की खेती में जो उपयोगी होती है, ये जैसे कहीं छोटे कीड़े मकोड़े या मतलब कीट ये मतलब ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन क्या है कई बार ऐसा होता है कि ये ख़त्म नहीं होते हैं। कई भी ऐसे लोग हैं जिनके में कंपोस्ट शुरू से मतलब उन्होंने निर्जीवीकरण कर दिया, लेकिन निर्जीवीकृत करने के बाद भी कीड़े उसमें बने रहे। वो दोस्तों उसका रीज़न ये है कि या तो आप इसको मतलब सही डोज में, ज़्यादा डोज में डालेंगे तब ख़त्म हो गया, नहीं तो ये तो ज़्यादातर होता है कीड़े केवल बेहोश हो जाते हैं, प्रॉपर ख़त्म नहीं होते हैं। तो इसकी जगह पर आप फ्यूराडान, ये जो दूसरा है insecticide होता है फ्यूराडान, कार्बोफ्यूरान 3G के नाम से भी आता है और जो ये भी अदर कंपनियों का होता है, लेकिन जो टेक्निकल दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ वो आपको बहुत ही ध्यान रखना है। कार्बोफ्यूरान 3G से आप 10 कुंटल भूसे में, सूखा 10 कुंटल भूसा है तो उसमें आप 2 केजी डालिए, क्योंकि वो हमारा डबल से ढाई गुना हो जाता है, तो उसके लिए 2 केजी डालें। और ये जो बेवस्टीन है वो 2% दोस्तों यूज होती है, 1 लीटर में 2 ग्राम। और इसके बाद में ये जो फ्यूराडान है कीटनाशक होता है, इसमें रेंगने वाले हैं कीट बहुत ही अच्छे से ख़त्म हो जाते हैं। और इसके बाद में जब हमारा ये निर्जीवी कंपोस्ट का निर्जीवीकृत हो जाता है, उसके बाद में बहुत ऐसे सूक्ष्म कीट आते हैं, माइट है, बहुत ऐसी फ्लाई वगैरह आती हैं, तो उसको निवार उसके निवारण के लिए हम उपयोग करते हैं cypermethrin 25%। दोस्तों cypermethrin 25% ये क्या है, पेस्टिसाइड दवाई होती है और ये हमारी button mushroom की खेती में बहुत ही अच्छा इसका योगदान रहता है। जैसे कि कई लोग ऐसे हैं ये जिनके में ये बीमारियां आ जाती हैं और वो ख़त्म नहीं होती हैं, तो आप इसका ये स्प्रे के तौर पे भी उपयोग कर सकते हैं और केसिंग मिट्टी में भी मिला के उपयोग कर सकते हैं। और ज़्यादा बेटर रहता है कि आप केसिंग मिट्टी में डाल मिला के डालें। कई भी ऐसे लोग हैं जिनके में ये सूरी शुरू से लास्ट तक प्रोडक्शन निकल रहा है तो भी वो हैं, लेकिन उसकी वजह क्या है, वो पहले से ही नहीं ख़त्म हुई, वो लार्वे जो हैं पहले से नहीं ख़त्म हुए हैं। तो आप उसके जगह पे, मैंने ऐसे कई भी वीडियो में बताया है जो अच्छे से एक्सप्लेन किया है, अगर किसी भाई ने ना देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं। और मैं इसकी डोज आपको बता देता हूँ। ये जो डोज इसकी होती है, ये दोस्तों जो 16 लीटर का अपना स्प्रे पंप वाला टैंक होता है, उसमें आप बीस एम एल, बीस से पच्चीस एम एल डाल के स्प्रे भी कर सकते हैं। जब आपका प्रोडक्शन यानी कोई फसल चलती ना हो तब स्प्रे कर सकते हैं, और अगर फसल चल रही हो तो उसको 24 से 36 घंटे व्यतीत हो जाने चाहिए, उसके बाद मतलब मशरूम निकालें, उसके पहले आपको ये दवाई यूज करनी चाहिए। और मैं बात इसके बाद बात करता हूँ, ये जो ज़्यादातर उपयोग लोग करते हैं वो होती nuvan. nuvan दोस्तों ये भी insecticide दवाई होती है और ये क्या है, इससे प्रॉपर कीड़े मतलब क्या है, ये जो पेस्टिसाइड दवाई में आ जाते हैं वो ख़त्म हो जाती है, लेकिन insecticide में केवल आपके उड़ने वाले ही कीट जल्दी ख़त्म होते हैं और कोई ऐसे अन्य मतलब तरह तरह के कीड़े मकोड़े आते हैं वो नहीं ख़त्म होते। तो उसकी जगह पे cypermethrin 25% बहुत ही अच्छा काम करती है। और ये nuvan है दोस्तों, मैं बता दूं ये अब बैन हो चुका, बंद हो चुका है। तो दोस्तों ये जो nuvan होता है, जो समय जो इसका जो टेक्निकल है dichlorvos 76%, अगर आपको लेना तो ये भी आपको मार्केट में मिल जाएगा, लेकिन nuvan के नाम से नहीं मिलेगा क्योंकि ये बैन हो चुकी, बंद हो चुकी है। तो इसकी जगह पे आप ये मतलब यूज कर सक यूज कर सकते हैं।
और ये जानकारी उन लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट थी जो लोग button mushroom की खेती करना चाहते हैं, क्योंकि कई ऐसे किसान भाई हैं जिनको ये मतलब दवाइयाँ नहीं मिलती हैं, तो वो अभी से खोज के खोज करके रख सकते हैं। और आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मशरूम से रिलेटेड ए टू जेड जानकारी मैं लेता रहता हूँ। और उन लोगों के पास ज़रूर शेयर करें जो इस खेती में new हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय जवान जय किसान।